दोस्तों, Himguard Electronics में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे कुछ दोस्तों की रिक्वेस्ट पे हम स्पेशली weighing scale जो MILK SCALE के लिए यूज़ होती हैं, मतलब जो हम दूध को इकट्ठा करते हैं घर घर से जाकर, जो लोग काम करते हैं डेयरी का, या फिर वो SHOP पर, या फिर जो इंडस्ट्रीज़ में weighing scale लगती है, आज की डिस्कशन इस पे होने वाली है। अगर आप weighing scale में डील करते हो या रिपेयरर हो तो अपना डिस्ट्रिक्ट वाइज और स्टेट वाइज एड्रेस ज़रूर सेंड करें, ताकि हमारे पास जो भी इंक्वायरीज आती हैं रिपेयर की या नए कांटे की, हम आपको फॉरवर्ड कर सकें। दोस्तों, हिमगार्ड ज़रूर सब्सक्राइब करें और शेयर भी ज़रूर करें, ताकि हम हर इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते रहें। Thank you. दोस्तों, अगर आप दूध का काम कर रहे हो, डेयरी में डील करते हो और घर घर से दूध उठाते हो और गाड़ी में आपने पाँच छः कैन रखे हुए हैं, तो फिर आपको जो है सौ के जी का कांटा लेना चाहिए, जो प्लेटफॉर्म जिसका जो है वो एसएस का होना चाहिए, क्योंकि एसएस पे जब दूध गिरता है तो उस पर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता। जैसे कि ये आप देख रहे हो एसएस का प्लेटफॉर्म है, जो चेकड प्लेट का या लोहे की प्लेट का प्लेटफॉर्म होता है वो आपने यूज़ नहीं करना है। अगर आपने एक कैन रखना है तो आप जो है सोलह इंच बाय सोलह इंच का weighing scale लें। अगर आपने एक बड़ा कैन रखना है चालीस किलो का, एक छोटी कैनी रखनी है, फिर आप दो सौ के जी का weighing scale है, ताकि आपके दोनों कैन वहाँ फिट हो जाएं। ये जो आप विद इंडिकेटर अगर ले रहे हो तो फिर आप दुकान पे यूज़ करें MILK के लिए। अगर आप FIELD में यूज़ करें तो इस तरह का कांटा यूज़ करें। ये तीन साइज़ में आता है, बारह इंच बाय बारह इंच, सोलह इंच बाय सोलह इंच और बीस इंच बाय बीस इंच में। तो आप अपने काम के हिसाब से इसको सेलेक्ट कर सकते हो। इसकी हमने इंडिविजुअल वीडियो भी बनाई हुई है, जो आप पचास के जी, सौ के जी या दो सौ के जी लिख कर भी चेक कर सकते हैं यूट्यूब चैनल पे Himguard Electronics पे। इसके अलग अलग दोस्तों मॉडल आते हैं अकॉर्डिंग टू आपकी रिक्वायरमेंट, आपको कितने कैन रखने हैं, SHOP पे रखने हैं, FIELD में रखने हैं या फिर मोटरसाइकिल पे रखने हैं। क्योंकि नेक्स्ट वीडियो जो मैं डालने जा रहा हूँ उसमें आपको जो है छोटा स्केल मिलेगा जिसको हम मोटरसाइकिल पर भी फिट कर सकते हैं और ईज़िली उस पर थोड़ी क्वांटिटी में दूध का वेट कर सकते हैं। दोस्तों, दूध के कांटे में जो है स्पेशल फीचर्स होते हैं, जिसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो जो इंडिविजुअल हर एक कैपेसिटी की डालेंगे, जो पचास किलो का, सौ किलो का होगा। अब ये सबसे कम वेट वाला है जिस पे हम सिंपल एक कैनी ही रख सकते हैं। तो दोस्तों, अगली वीडियो में बहुत डिटेल में बात करेंगे। आज जस्ट हमने आपको इंट्रोड्यूस करवाया है MILK SCALE से। Thank you.